हम लोग यहां रहते हैं और मैं आपको अपना घर अंदर से भी दिखाऊंगे मगर उससे पहले मैं आपको दिखाती हूँ हमारा सोसाइटी कॉमपलेक्स अंदर से इस कॉमपलेक्स की मुझे बहुत अच्छी बात ये लगती है कि यहां बहुत सारी amenities हैं सुविधाएं हैं हमें swimming के लिए, tennis के लिए, gym के लिए, squash के लिए, jogging के लिए, cycling के लिए, skating के लिए, football और cricket के लिए इन में से किसी के भी लिए हमें बाहर नहीं जाना पड़ता ये सारी facilities, ये सारी सुविधाएं हमारे सोसाइटी कॉमपलेक्स के अंदर ही है इमाद का school भी सोसाइटी कॉमपलेक्स के अंदर ही है ये football ground है और उधर है cricket field मैंने इमाद का ओलेडी एक वीडियो बना रखा है जहाँ पर इमाद इस football ground में football खेल रहा है मैं description में उसका link रे देंगी इमाद दौड रहा है jogging track पर और ये है cricket ground ये जगा है skating के लिए हमारी society में ये herbs garden है यहाँ पे काफी सारी herbs है spices है और vegetable भी उगाई जाती है आईए आपको दिखाती हूं ये तेजपत्ता के पेड़ है देखिये these are mint leaves ये लौकी के पौधे है बेल है और ये है करेली की बेल और ये है बैगन के पौधे और ये है भिंडी we call these पथर चटा इन हिंदी इमाद को यहाँ concrete में खेलना बहुत पसंद है हाई इमाद इमाद बड़ी मुश्किल से इमाद राजी हुआ है यहाँ से जाने के लिए ये बहुत बड़ा क्लब हाउस है हमारी सोसाइटी में इसके अंदर भी बहुत सारी एमेनिटीज हैं सुविधाएं हैं अगर आप पूरा क्लब हाउस भी अंदर से देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए मैं अलग से क्लब हाउस के अंदर का व्लॉग बना दोंगे फिलाल चलते हैं कलब हाउस के ऊपर चिल्डरन प्ले एरिया पर हमारी सोसाइटी का फ्लेग्राउंड है यहां सुभा योगा क्लासेज होती है और शाम को कराटे क्लासेज होती है उसके अलावा बच्चे यहां खेलते रहते हैं पुद्दार इंटरनेशनल स्कूल लग्किली उसे स्कूल जाना पसंद है क्योंकि उसे अपनी टीचर बहुत पसंद है यह हमारी सुसाइटी के अंदर स्विमिंग फुल है मैंने अल्रेडी इमात का स्विमिंग वीडियो अप्लोड कर रखा है मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में शेर कर दोंगी यह है गेट नमबर टू और इस तरफ यह मांटेन व्यू है यह व्यू मुझे बहुत खुबसूरत लगता है हमारे फ्लैट की विंडो से भी यह पहाड दिखते हैं हमारा अगला वीडियो होगा माई होम टूर प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए